नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज है 22 जुलाई और आज का दिन हमारे इतिहास में या एक इसकी एक ऐतिहासिक महत्ता है। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारे राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था, अडॉप्ट किया गया था। तो आज हम मना रहे हैं flag adoption day 2022। आज के सेशन में देखते हैं स्टोरी बिहाइंड द Tiranga. हमारा जो Tiranga है उसके पीछे की पूरी स्टोरी आज जानने का प्रयास करते हैं। साथ में फ्लैग कोड 2002 जिसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं वो क्या है, इस सब के बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने ट्विटर हैंडल पर आज के दिन की महत्ता को मेंशन करते हुए कहा कि today's 22 July has a special relevance in a history. आज ही का दिन है उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारा नेशनल फ्लैग अडॉप्ट किया गया था। उस संबंध में उन्होंने कुछ हिस्टोरिकल नगेट्स को शेयर किया यहाँ पर। साथ में उन्होंने डिटेल दी उस कमेटी की जो एसोसिएटेड थी हमारे राष्ट्रीय ध्वज से। इसके साथ साथ उन्होंने उस पहले तिरंगे का पिक्चर भी शेयर किया जिसको हमारे प्रथम प्रधानमंत्री पंडित नेहरू ने लहराया था या फहराया था। चलिए बात करते हैं उस कमेटी के बारे में। वो मेंबर्स कौन-कौन थे कमेटी के जिन्होंने सजेस्ट किया था या एडवाइस किया था हमारे जो प्रेजेंट नेशनल फ्लैग है उसके डिजाइन को लेकर, जिसको बाद में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने अप्रूव किया था। तो मेंबर्स थे मौलाना अबुल कलाम आजाद, सी राजागोपालाचारी, सरोजिनी नायडू जी, बी आर अंबेडकर, सजन, सॉरी उजल सिंह जी, के एम पानिकर, फ्रैंक एंथनी और एस एन गुप्ता। ये सभी सदस्य थे उस समिति के जिसने डिजाइन के बारे में एडवाइस किया नेशनल फ्लैग के। इसी के बारे में आज डिटेल में बात करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, pathfinder चैनल पर आप मुझे फॉलो कर सकते हो मेरी सभी क्लास की अपडेट्स या शेड्यूल के लिए। आप मुझे Unacademy ऐप पर भी फॉलो कर सकते हो दोस्तों मेरी स्पेशल क्लास और प्लस कोर्सेज के लिए। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज करना है NDLIVE10। 20% ऑफ चल रहा है, आज आखिरी दिन है इसका, 22 जुलाई को खत्म हो जाएगा ऑफर। अभी जाकर एनरोल कीजिए। सभी UPSC CSE Subscription आपको मिल जाएगा 20% off with my code NDLIVE10। चलिए बात करते हैं हिस्ट्री की, अपने जो Tiranga है हमारा उसके बारे में। तो किसी भी देश का, किसी भी देश में अगर पूरे विश्व की बात करें, सबका अपना एक फ्लैग होता है और ये जो फ्लैग है, जो राष्ट्रीय ध्वज है, ये डिटरमाइन करता है, ये बताता है कि वो देश आजाद है, it's a free country. तो हमारा जो Tiranga है ये रिप्रेजेंट करता है हमारी आजादी को। जो नेशनल फ्लैग है इसको अडॉप्ट किया गया था इसकी प्रेजेंट फॉर्म में, जो अभी हम Tiranga देखते हैं अपना, कब एक मीटिंग में एक संविधान सभा की जो कि हुई थी 22 जुलाई 1947 को। इसीलिए आज हम नेशनल अडॉप्शन डे की तरह इसको मना रहे हैं, adoption day of national flag sorry. कुछ ही दिन पहले देश की आजादी घोषित होने से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम आजाद हुए, उससे कुछ दिन पहले 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ही हमारा राष्ट्रीय ध्वज अडॉप्ट किया गया था बाय द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली।
इसमें कहा गया था कि जो नेशनल फ्लैग है डोमिनियन ऑफ इंडिया को सर्व करेगा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 26 जनवरी 1950 के बीच में, और उसके बाद ये रिपब्लिक ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट करेगा, मतलब हम गणतंत्र हो जाएंगे तो उसको रिप्रेजेंट करेगा लेटर ऑन। हमारे देश में ट्राई कलर, Tiranga अगर कोई कहता है तो तिरंगे का मतलब होता है हमारा राष्ट्र ध्वज, नेशनल फ्लैग। चलिए अगर बात करें हिस्ट्री की या इसके डिजाइन की, कैसे इवॉल्व हुआ वो सब बात करेंगे। डिजाइन की बात करें तो ये हॉरिजॉन्टल है, इसका जो डिजाइन है ट्राई कलर, इसमें तीन रंग हैं, सैफरन केसरी सबसे ऊपर, उसके बाद व्हाइट मिडिल में और डार्क ग्रीन हरा रंग सबसे नीचे। लेकिन ये तीनों ही रंग जो है, तीनों ही स्ट्रिप जो है वो इक्वल प्रोपोर्शन में है, ठीक है। जो रेशो दिया गया है फ्लैग की लेंथ का और इसकी ब्रेड्थ का, वो दिया गया है two is to three, two and three this ways, ठीक है। साथ में इसका जो बैंड है नीचे व्हाइट बैंड है, उसमें एक नेवी ब्लू व्हील दिया गया है जो कि चक्र है हमारा, ये रिप्रेजेंट करता है मूवमेंट को, ठीक है। ये जो, जो व्हील है ये रिप्रेजेंट करता है चक्र को। ये चक्र जो है व्हील जो हम देखते हैं, ये सबसे पहले कहाँ देखा गया था? ये लिया गया है सारनाथ की लायन कैपिटल से, अशोक की, अशोक की लाट से लिया गया है सारनाथ की। और डायमीटर अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेट करता है जो विड्थ है व्हाइट बैंड की, और इसमें कितने स्पोक्स हैं? It has 24 spokes in total, ठीक है। चलिए कलर्स की बात करें एक एक करके, तो जो नेशनल फ्लैग है भारत का, सबसे ऊपर इसमें सैफरन कलर है, केसरी रंग है, वो क्या रिप्रेजेंट करता है? It represents strength and courage, देश का, देश की शक्ति और हमारा जो करेज है उसको रिप्रेजेंट करता है। व्हाइट मिडिल बैंड, बैंड जो है वो सच्चाई और शांति को डिपिक्ट करता है, बताता है धर्म चक्र के साथ। और जो लास्ट बैंड है ग्रीन कलर का, वो दिखाता है fertility, growth, prosperity, auspiciousness of our land, ठीक है, उपजाऊता और हमारी पूरी ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी को। चक्र की बात करें तो धर्म चक्र है बीच में जो डिपिक्ट करता है व्हील ऑफ लॉ, कानून का व्हील कह सकते हैं इसको, चक्र कह सकते हैं, जो कि लिया गया है सारनाथ लायन कैपिटल से, जो बना था तीसरी शताब्दी में, थर्ड सेंचुरी बीसी में। किसके द्वारा? अशोक के द्वारा इसको बनाया गया था, बनवाया गया था। चक्र क्या इंडिकेट करता है? चक्र जो है ये इंडिकेट करता है कि लाइफ इन मूवमेंट, जब हम चल रहे हैं तो हम जिंदा हैं, जब हम मूव कर रहे हैं तो हम जिंदा हैं। अगर हम स्टैग्नेंट हो जाएंगे, अगर हम रुक जाएंगे तो इट डिपिक्ट्स डेथ, मृत्यु। तो हमेशा ही हमेशा हमें आगे बढ़ते रहना है, ये इसका डिपिक्शन है। अगर evolution की बात करूं कि कैसे हम अपने प्रेजेंट चक्र तक पहुंचे हैं, तो सबसे पहले अनऑफिशियल जो फ्लैग था भारत का वो 1906 में लहराया गया, फहराया गया। इसको फहराया गया था अगस्त 7 1906 को Parsi Bagan square, green park, Calcutta, जो अभी कोलकाता है। और इसमें तीन हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप्स हम देख पा रहे हैं।
इस तरह का ये फ्लैग था। इसके बाद अगला फ्लैग जो था वो बर्लिन कमेटी फ्लैग था। इसको बीकाजी कामा ने, मैडम बीकाजी कामा ने 1907 में फहराया। कहाँ पर? सोशलिस्ट कॉन्फ्रेंस में जो बर्लिन में हुई थी। ये काफी कुछ सिमिलर था, था टू द फर्स्ट फ्लैग। 1907 में दूसरी बार ये फहराया गया देश से बाहर, ठीक है। उसके बाद तीसरी बार 1917 या तीसरा फ्लैग जो आया वो 1917 में आया। डिजाइन कह सकते हैं हम एक तरह से, जब हमारा जो पॉलिटिकल स्ट्रगल है, राजनीतिक जो स्ट्रगल था हमारा इंडिपेंडेंस के लिए, स्वतंत्रता के लिए, वो एक डेफिनेट शेप ले चुका था। अब तक आते हुए थोड़ी क्लैरिटी आ गई थी कि हम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, क्या हमारे, क्या उद्देश्य है हमारे आज़ादी के, ठीक है, हम किस उद्देश्य से लड़ रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स। तो ये फहराया गया था डॉक्टर एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक के द्वारा during the home rule movement, home rule league के समय है। ये थोड़ा सा डिफरेंट था from the first two design. इसमें ग्रीन और रेड कलर का प्रयोग किया गया। इसमें यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक यूनियन ऑफ यूनियन जैक भी प्रेजेंट किया गया है, सप्तऋषि भी हैं इसमें। तो this was a different design. इसके बाद अगला जो फ्लैग था वो अडॉप्ट किया गया था 1921 में ऑल इंडिया नेशनल कमेटी की एक कॉन्फ्रेंस सेशन के दौरान। कहाँ पर? बेजवाड़ा, जो कि अभी विजयवाड़ा है आंध्र प्रदेश में, 1921 में, जिसमें कोई एक यूथ जो थे आंध्रा के, उन्होंने प्रिपेयर किया फ्लैग और वो गांधी जी के पास लेकर गए उस फ्लैग को। और यहाँ पर एक very very important point here in this particular flag जो 1921 का फ्लैग था, इसमें जो दो कलर्स का प्रयोग किया गया है उनको आइडेंटिफाई किया गया था और कहा गया था कि वो रिप्रेजेंट करते हैं देश की दो मेजर कमिटी कम्युनिटीज को, समुदायों को, हिंदू और मुस्लिम्स को। जो कलर्स इसमें यूज किए गए हैं ऐसा कहा गया, जिस पर गांधी जी ने सजेस्ट किया था कि व्हाइट कलर का प्रयोग भी कीजिए इसमें, ताकि वो बाकी जो हमारी समुदाय हैं उनको भी रिप्रेजेंट करें, मतलब एक होलिस्टिक रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। नाउ प्लीज रिमेंबर 1921 के फ्लैग में जो कलर्स थे उनका रिप्रेजेंटेशन कम्युनिटीज के आधार पर रखा गया है, ठीक है। चलिए इसके बाद 1931 ये फ्लैग जो है ये काफी महत्वपूर्ण है और ये एक तरह से इंडियन नेशनल आर्मी का जो बैटल है उसको दिखाता है। 1931 का फ्लैग काफी लैंडमार्क है in the history of the flag, हमारे जो फ्लैग की जो हिस्ट्री है, जिसको एक रेवोल्यूशन को पास करके अडॉप्ट किया गया था। मतलब इससे पहले फ्लैग्स अडॉप्ट किए गए, कल बना फ्लैग और उसको हमने हॉइस्ट कर दिया अलग अलग लीडर्स ने हमारे, लेकिन यहाँ पे जो 1931 का फ्लैग था उसके लिए एक प्रस्ताव पारित करने के बाद ये फ्लैग हॉइस्ट किया गया, यूज किया गया एज our national flag. इस फ्लैग में भी काफी कुछ सिमिलैरिटीज हैं टू द प्रेजेंट फ्लैग, जो आज हम हमारा Tiranga है उससे काफी कुछ मिलता जुलता है, क्योंकि हम देख सकते हैं कि इसमें तीनों रंग हैं, केसरी, सफेद और हरा तीनों रंग का प्रयोग किया गया एक्सेप्ट फॉर दी चक्र। चक्र की जगह यहाँ पर गांधी जी का चरखा लगाया गया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक चीज बहुत क्लियरली मेंशन थी इस फ्लैग में, 1931 के फ्लैग में, कि ये जो तीन कलर्स का प्रयोग किया गया है जो कि 1921 के फ्लैग में भी किया गया था, लेकिन यहाँ डिफरेंस क्या था, 1931 के फ्लैग में तीनों कलर्स किसी भी तरह से किसी समुदाय को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे थे, बल्कि वो रिप्रेजेंट कर रहे थे जो प्रेजेंट में हमारे तीनों रंगों का जो विशेष विश्लेषण है, जैसे कि जो सैफरन कलर है वो करेज और you know हमारी जो स्ट्रेंथ है उसका सिंबल है, व्हाइट कलर पीस और ट्रूथ, ग्रीन कलर प्रॉस्पेरिटी का सिंबल है, यही दर्शाता है। इसका कहीं से कहीं कोई भी कम्युनल रिप्रेजेंटेशन नहीं है, सिग्निफिकेंस नहीं है। इसके बाद 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा ने अडॉप्ट किया हमारा फ्री इंडियन नेशनल फ्लैग, जो कि आजाद भारत का नेशनल फ्लैग होगा। इसके बाद इसके जो तीन कलर्स हैं इनका सिग्निफिकेंस वही रहेगा जो 1931 का जो झंडा था सेम, लेकिन यहाँ पर चरखे की जगह क्या प्रयोग किया गया, धर्म चक्र, अशोक की लाट से लिया गया जो धर्म चक्र था उसका प्रयोग यहाँ पर किया गया। तो हम ये कह सकते हैं कि over a period of time historically हमारा national flag has evolved from the Congress flag which became later on with the change in the Dharma Chakra addition, जो एडिशन किया गया उसके बाद वो हमारा आजाद भारत का जो एक राष्ट्रीय ध्वज की तरह इसको हमने अडॉप्ट कर लिया। अब सेलिएंट फीचर्स क्या है फ्लैग कोड ऑफ इंडिया 2002 के? तो नेशनल फ्लैग है ये किसी भी देश के लोगों की होप्स, मतलब हम जुड़े हुए हैं, ये हमारा एक साइकोलॉजिकल इमोशनल कनेक्ट, एक जुड़ाव, हम सबको एक तरह से यूनाइटेड करने वाला एक, एक तरह से सिंबल है, राइट। तो उन सबको रिप्रेजेंट करता है, हमारी क्या इच्छाएं हैं, क्या हमारी अपेक्षाएं हैं, उसको रिप्रेजेंट करता है। ये नेशनल प्राइड का सिंबल है और एक तरह से यूनिवर्सल अफेक्शन, हम देश के सभी नागरिक इसको रिस्पेक्ट करते हैं, इससे कनेक्टेड हैं, जुड़े हुए हैं, लॉयल हैं अपने राष्ट्रीय ध्वज के प्रति। तो ये एक अलग तरह का एक यूनिक, एक यूनिक और स्पेशल इमोशनल और साइकोलॉजिकल प्लेस होल्ड करता है हम सभी के दिलों में, सभी भारत, भारतवासियों के दिलों में। इसकी हॉइस्टिंग, इसको फहराना, यूज या डिस्प्ले जो है उसको गवर्न करते हैं दो इंपॉर्टेंट एक्ट्स। पहला है prevention of insult to national honour act 1971 और दूसरा है फ्लैग कोड ऑफ इंडिया 2002, जिसको अभी हाल ही में अमेंड भी किया गया 2021 में। तो सेलिएंट फीचर्स क्या हैं, इसको अमेंड किया गया है 2021 दिसंबर में, जिसमें कुछ चीजें ऐड की गई। पहले जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज था केवल खादी से बनता था और हैंड वोवन होता था, अभी पॉलिस्टर से भी बन सकता है और मशीन मेड फ्लैग को भी अलाउ कर दिया गया है देश में। ये नए बदलाव किए गए हैं, लाए गए हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर घर Tiranga एक प्रोग्राम सरकार चला रही है आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने के लिए, तो वो इंश्योर करने के लिए ये नए चेंजेस किए गए थे यहाँ पर। Now the national flag shall be made of, या तो ये हाथ से बन सकता है या फिर हैंड वोवन, हैंड स्पन हो सकता है, हैंड वोवन हो सकता है, मशीन मेड हो सकता है, कॉटन, पॉलिस्टर, वुल, सिल्क, या खादी बंटिंग का भी ये हो सकता है। कोई भी सदस्य, सरकारी सदस्य हो, कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हो या कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन हो, ये इसको हॉइस्ट और डिस्प्ले कर सकता है अपने, हमारे जो राष्ट्रीय ध्वज है उसको किसी भी दिन, ऑल डेज, किसी भी ओकेजन पर, सेरेमोनियल या अदरवाइज, किसी भी तरह से हम मतलब इसको आप हॉइस्ट कर सकते हैं। पहले इतना सीरियस इस तरह से अलाउड नहीं था, लेकिन हमें क्या ध्यान रखना है, हमें ध्यान रखना है कि इसकी डिग्निटी और इसका जो ऑनर है उसको मेंटेन करते हुए, उसको रिस्पेक्ट करते हुए हम इसको हॉइस्ट कर सकते हैं, ये अलाउड है। Now what are the dos under this act? क्या डूज हैं? डूज ये है कि अगर हॉइस्ट किया जाएगा राष्ट्रीय ध्वज किसी education institution, school, college, sports camp, scout camp के द्वारा, तो इसको किया जाएगा to inspire, to inspire respect for the flag, मतलब ताकि एक तरह से हम जो भी बच्चे हैं, जो भी उस ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हैं, उनको इंस्पायर कर सके कि हमें राष्ट्रीय ध्वज को सम्मान करना है, सम्मान देना है। इसके साथ साथ एक ओथ ऑफ एलिजियंस भी होगी इसके रिस्पेक्ट के लिए, वो भी इंक्लूड होगी फ्लैग होइस्टिंग में किसी भी स्कूल्स में या इंस्टीट्यूशंस में। कोई भी मेंबर जो है इसको कर सकता है, जैसा कि मैंने आपको बताया इससे पहले भी। सेक्शन दो जो है ऑफ द न्यू कोड वो एक्सेप्ट करता है right of all private citizens to fly the flag on their premises. पहले ऐसा नहीं अलाउड था, अपने घरों में हम राष्ट्रीय ध्वज नहीं फहरा सकते थे क्योंकि राष्ट्रीय ध्वज है, लेकिन अभी इसमें बदलाव किए गए, बदलाव करके अब हम अगर चाहते हैं तो अपने घरों में भी हम राष्ट्रीय ध्वज फहरा सकते हैं, लेकिन हमें इसको रेस्पेक्ट करना होगा, ऑनर करना होगा, इसकी डिग्निटी को मेंटेन करना होगा। What are the don'ts? Now the don'ts are, flag को नहीं यूज किया जा सकता कम्युनल गेन्स के लिए। कम्युनल गेन्स के मतलब सामुदायिक, सांप्रदायिक चीजों के लिए नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। ड्रेपरी, ड्रेप करने के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता है, या फिर कपड़ों की तरह भी ट्राई कलर यूज नहीं हो सकता। इसको लेके काफी कंट्रोवर्सीज भी रही हैं पास्ट में, जैसे if I, if I am right, Mandira Bedi ने साड़ी पहनी थी एक ट्राई कलर, तो उन पर एक कंट्रोवर्सी हुई थी। उसके बाद अलग-अलग जगहों पर ये कंट्रोवर्सीज होती रही हैं। ये अलाउड नहीं है, this is against the flag code of India, ठीक है। As far as possible it should be flown from sunrise to sunset. जितना हो सके इसको सूर्योदय से लेकर सूर्य अस्त तक ही फहराया जाना चाहिए, चाहे कैसा भी वेदर हो, weather does not matter. Flag को कभी भी इंटेंशनली नहीं अलाउ होने देना है कि वो ग्राउंड को टच करे, कभी भी वो जमीन को टच नहीं करना चाहिए। और the floor और trail in water, it can not be draped over hood, top, sides और बैक ऑफ व्हीकल। ये किसी भी गाड़ी में किसी के ऊपर ड्रेप नहीं कर सकते, ये सब अलाउड नहीं है। नो अदर फ्लैग और bunting can be placed higher than the flag. कोई भी फ्लैग या कोई भी ऐसा सिंबल हमारे राष्ट्रीय ध्वज से ऊपर नहीं फहराया जा सकता। सबसे ऊपर सर्वोच्च स्थान किसका होगा? राष्ट्रीय ध्वज का होगा। ये भी क्लियरली दिया गया है। कोई भी ऑब्जेक्ट इंक्लूडिंग फ्लावर्स, गार्लैंड्स और emblems can be placed on और अबव द फ्लैग। कुछ भी ऐसी चीज इसके ऊपर नहीं रखी जाएगी, नहीं रखी जा सकती है। द ट्राई कलर, Tiranga को बिल्कुल भी फेस्टून, रोजेटे और बंटिंग की तरह इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। तो बेसिकली अल्टीमेट जो फ्लैग कोड कहता है वो ये कहता है कि हमको इसको हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ ऑनर देना है, डिग्निटी देनी है, और ये हमारी फंडामेंटल ड्यूटी का भी हिस्सा है, क्योंकि ये हमारी हमारी आइडेंटिटी दर्शाता है कि हम आज़ाद हैं, आज़ाद देश के नागरिक हैं, और ये एक सर्वोच्च सम्मान इसको मिलना चाहिए, तो इससे कहीं पर भी इसको कम नहीं रखना है। ये बहुत क्लियरली फ्लैग कोड में दिया गया है। So that's it about the Indian national flag, उसकी हिस्ट्री और उसका सिग्निफिकेंस। दोस्तों आई होप आपको पसंद आया होगा। सी एस सी एश्योर दो साल के Subscription पर आपको मिल रहा है एक साल का एक्सटेंशन। कोड यूज करना है NDLIVE10। Test series platform पर चल रही हैं, आप इस कोड से एनरोल कर सकते हैं। CSE notes are available available now, जिसमें कंटेम्प्रेरी इश्यूज को कवर किया गया, टाइमलाइंस और माइंड मैप्स भी हैं। कॉम्बैट हर संडे होता है सुबह ग्यारह बजे। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज करना है NDLIVE10। Why Unacademy? Because Unacademy gives you the widest choice of educators और बहुत सारे benefits with the subscription along with the results that we are producing year after year. साथ ही आप लोन की फैसिलिटी भी अवेल कर सकते हैं with zero percent EMI on the platform. Legends wisdom series शुरू हो चुकी है प्लेटफॉर्म पर बीस जुलाई से, जहां पर जो भी दिग्गज हैं Unacademy के वो आपको गाइड करेंगे, रास्ता दिखाएंगे, डायरेक्शंस देंगे फॉर योर गोल्स, ताकि आप अचीव कर सके अपने गोल को। बैचेस 21 जुलाई से शुरू हो चुके हैं, अभी जाकर एनरोल कीजिए। ऑप्शनल की क्लासेस ऑलरेडी प्लेटफॉर्म पर रनिंग है, वो भी आप एनरोल कर सकते हैं। डाउट दरबार भी कंडक्ट किया जाता है पाँच बजे, अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए फ्री क्लासेस होती हैं, केवल आपको मेरा कोड यूज करके एनरोल करना है। That's it from my side and again congratulations and सभी को बहुत बहुत बधाई हो आज के दिन की, 22 July. And let's not forget each and every national festival that we have to celebrate. Don't forget to like, share and subscribe to the channel. Uh, God bless you. Jai Hind.